नमस्कार, आप देख रहे हैं VK NEWS, मैं हूं दिवाकर विक्रम सिंह। 2024 के मद्देनजर अगर आपसे एक सवाल पूछा जाए कि भावी प्रधानमंत्री कौन, तो आप जवाब क्या देंगे? प्रधानमंत्री एक बार फिर नरेंद्र मोदी, प्रधानमंत्री एक बार फिर राहुल गांधी, या इंडिया अलायंस का कोई और नेता? आपके साथ अगर ये चर्चा की जाए और आपसे सवाल पूछा जाए तो आप क्या जवाब देंगे? आप हो सकता है कि एक या दो नाम पर, बहुत कुछ अगर सोचे तो तीन नाम पर चर्चा कर सकते हैं, लेकिन इंडिया अलायंस के वजूद में आने के बाद भावी प्रधानमंत्रियों की फेहरिस्त बहुत लंबी होती जा रही है। हम ऐसा नहीं कह रहे हैं और इस पर अपना कोई राय नहीं दे रहे। आप एक तस्वीर देखिए, और ये तस्वीर कहाँ की है ये हम आपको बाद में बताएंगे, किसने लगाया है ये आपको बाद में बताएंगे, लेकिन ये तस्वीर है और तस्वीर के साथ ये वीडियो देखिए। ये जो आप वीडियो देख रहे हैं ये lucknow में समाजवादी पार्टी के ठीक ऑफिस के सामने है और इस पर जो कुछ भी लिखा हुआ है आप देख सकते हैं। समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता चांद, जो बहुत मशहूर हैं, अक्सर समाजवादी पार्टी का पक्ष रखते हैं, इन्होंने एक होर्डिंग लगवाई है और उस होर्डिंग में देश के भावी प्रधानमंत्री akhilesh yadav को जन्मदिन की ढेर सारी बधाइयां। हो गई ना फहरिस्त लंबी। अब akhilesh yadav भी भावी प्रधानमंत्री के रूप में फहरिस्त में शामिल हो चुके हैं। देख लीजिए, बहुत लंबी होती जा रही है लाइन। अब आप तय करिए कि होंगे या नहीं होंगे। सवाल यह है कि akhilesh yadav क्यों नहीं हो सकते? क्योंकि वो उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी का प्रतिनिधित्व करते हैं, जहां से प्रधानमंत्री का रास्ता तय होता है। भारत के वर्तमान प्रधानमंत्री उत्तर प्रदेश से ही सांसद बनकर के दिल्ली पर शासन कर रहे हैं, तो akhilesh yadav क्यों नहीं? लेकिन अब राहुल गांधी के लिए या इंडिया अलायंस के कर्ता धर्ता नीतीश कुमार और लालू प्रसाद यादव के सामने भी बड़ी चुनौती आ गई है। बात मैं नीतीश कुमार की भी आपके सामने करूंगा और अरविंद केजरीवाल की भी करूंगा, लेकिन इस होर्डिंग पर आप अपनी बात जरूर रखिए, क्योंकि akhilesh yadav के कार्यकर्ताओं ने, पार्टी के बड़े नेताओं ने अब इस बात को आगे बढ़ाना शुरू कर दिया है कि भावी प्रधानमंत्री के रूप में akhilesh yadav बहुत दमदारी से अब अपने आप को प्रस्तुत करने जा रहे हैं। और ये स्थिति क्यों बनी? क्योंकि इंडिया अलायंस का जो लिटमस टेस्ट था वो 2024 के चुनाव के पहले 5 राज्यों में जो विधानसभा चुनाव हो रहा है उसमें मध्य प्रदेश, राजस्थान और कुछ और राज्यों में सीटों के बंटवारे को लेकर के है। पहली बात तो इंडिया अलायंस बहुत कुछ करने वाला था, लेकिन इस इंडिया अलायंस के अंदरूनी कलह इस कदर प्रभावी हो गए हैं कि अब फिलहाल कोई बैठक नहीं हो रही है। हर राज्य का बड़ा नेता इंडिया अलायंस पर बहुत चुपके से, करीने से अपने तरह से काम कर रहा है। उसमें राहुल गांधी भी शामिल हैं। हालांकि राहुल गांधी को भरोसा है कि वो भावी प्रधानमंत्री के तौर पर अंततः प्रस्तुत कर दिए जाएंगे, क्योंकि अखिल भारतीय कांग्रेस के वो कर्ता धर्ता हैं। खैर, क्या होगा ये तो आपको बाद में पता चलेगा, लेकिन मध्य प्रदेश में सीटों के बंटवारे को लेकर के जिस तरीके से बयान akhilesh yadav ने नाराजगी में दिया है और उसके बाद कमलनाथ ने जो प्रतिकार किया है एक सवाल के जवाब में, जैसा कि उन्होंने कहा, उसके बाद akhilesh yadav और उनके चाचा शिवपाल यादव का जो कमेंट आया कमलनाथ पर, उसको लेकर के तो इतना कहा ही जा सकता है कि कांग्रेस और समाजवादी पार्टी में सब कुछ अच्छा नहीं चल रहा। और अगर कांग्रेस ने akhilesh yadav को मुश्किलों में डाला, एक तरह से उनके भावनाओं के साथ खिलवाड़ किया मध्य प्रदेश में टिकट बंटवारे को लेकर के, तो akhilesh yadav की पार्टी के कार्यकर्ता तो अब ये कह रहे हैं कि उत्तर प्रदेश में कांग्रेस को भी उसका जवाब दिया जाएगा। मतलब 2024 की भूमिका तैयार हो गई। जब कमलनाथ ने एक सवाल के जवाब में कहा, अरे छोड़िए अखिलेश वखिलेश की बात मत करिए, तो akhilesh yadav ने एक कमेंट किया और उन्होंने कहा कि राहुल गांधी से ये बात जो कि सूत्रों के द्वारा पता चली है कि अपने छोटे नेताओं पर लगाम कसिए। कमलनाथ को भी छोटा नेता अखिलेश ने साबित कर दिया और कांग्रेस के उत्तर प्रदेश इकाई के अध्यक्ष राय जिस तरीके की बात अपनी रख रहे हैं, वो तो सीधा सीधा कह रहे हैं कि akhilesh yadav तो अपने पिता की इज्जत नहीं कर पाए, तो वो गठबंधन धर्म क्या निभाएंगे। इसके बाद भी अखिलेश अब चुप है, वो ज्यादा नहीं बोल रहे हैं, वो सिर्फ इतना कह रहे हैं कि हमसे मुंह न खुलवाइए। राहुल गांधी मनाने की कोशिश कर रहे हैं क्योंकि इंडिया अलायंस के वजूद को कम से कम चुनाव के पहले तक तो बचा के रखना है। हालांकि अलायंस की दुर्गति क्या हो चुकी है ये अब छिपी नहीं है आपसे, क्योंकि इस पर न कुछ ममता कह पा रही हैं, न शरद पवार कह पा रहे हैं, नीतीश भी कुछ नहीं कह पा रहे हैं, बल्कि अपने स्थान को तलाशने की कवायद में वो तेजस्वी यादव को सब कुछ बता रहे हैं। बयान वो भी बहुत प्रचलित हो रहा है इधर 2-3 दिनों में, बहुत ज्यादा वो फेमस हो रहा है उनका ये वाक्य कि इस बच्चे पर हमारी नजर है और ये हमारा भविष्य है, तेजस्वी यादव के बारे में कह दिया। नीतीश कुमार को ये कहने की क्या जरूरत पड़ी? क्या उन्होंने भी जान लिया कि उनकी राजनीतिक हैसियत आने वाले समय में क्या होने वाली है? ये सारी बातें हम इसलिए आपको बता रहे हैं कि इंडिया अलायंस की वर्तमान स्थिति ये है और उसमें अब तक akhilesh yadav बहुत कुछ नहीं बोल रहे थे, लेकिन अब उनके कार्यकर्ताओं ने सीधे सीधे जो होर्डिंग लगा दिया है वो भी समाजवादी पार्टी के दफ्तर के सामने ये जो होर्डिंग लगाई गई है, इतना संकेत साफ है और कांग्रेस पर दबाव बनाने के लिए तो बहुत साफ संकेत है कि भावी प्रधानमंत्री अखिलेश क्यों नहीं, क्योंकि akhilesh yadav अब ये तर्क देंगे कि जैसे समाजवादी पार्टी का आकलन मध्य प्रदेश में किया गया, वैसा ही आकलन 2024 के चुनाव में उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी कांग्रेस का करने जा रही है। और अगर मामला 80 सीटों का है तो दमदारी से चुनाव समाजवादी पार्टी लड़ेगी और उस पर ज्यादा से ज्यादा सीटों को जीतने का दमखम उसके पास है। और ऐसे में अगर वो प्रस्तुत करेगी तो akhilesh yadav भावी प्रधानमंत्री के रूप में प्रस्तुत क्यों न किए जाएं। ये एक बहुत बड़ा दबाव बन गया और अगर ये दबाव बना तो राहुल जो मनाने की कवायद कर रहे हैं उसका हश्र क्या होगा और सीट शेयरिंग का जो फार्मूला जो अंततः अंतिम समय में बनेगा उसकी स्थिति क्या होगी, इसका आप सहज आकलन और अनुमान कर सकते हैं और अपनी राय दे सकते हैं। इंडी अलायंस की वर्तमान स्थिति यह है, 2024 तक आते आते यह होगी, क्योंकि जब दिसंबर तक 5 राज्यों के चुनाव के परिणाम आ जाएंगे और उसमें जो कुछ भी रिजल्ट होगा उसके बाद कांग्रेस सहित तमाम इंडिया अलायंस के गठबंधन के धड़ों की अपनी अपनी स्थिति भी स्पष्ट हो जाएगी। और तब हो सकता है कि राहुल गांधी जो अभी akhilesh yadav को मनाने की कोशिश कर रहे हैं उनका दिमाग परिवर्तित हो जाए। लेकिन फिलहाल ये जो होर्डिंग है और इस पे भावी प्रधानमंत्री के रूप में akhilesh yadav को प्रस्तुत कर दिया गया है, इसमें अब आप सहज अनुमान लगा सकते हैं कि इंडी अलायंस की वर्तमान दशा और दिशा क्या है और आने वाले 2024 के चुनाव में किस तरीके से ये एक होकर के, जो एकता आपको फिलहाल दिख रही है, इस एकता के जरिए 2024 में मोदी के विजय रथ को रोकने की कोशिश की जाएगी। क्या वही फार्मूला जो अरविंद केजरीवाल एक दो बैठकों में अपने नेताओं के तरफ से कहलवा पाए, वही फार्मूला होगा कि जिस राज्य में जो प्रभावी है वही पार्टी उस राज्य में चुनाव लड़े? इसका मतलब प्री पोल अलायंस की स्थिति नहीं है और पोस्ट पोल अलायंस का मतलब कि सिर्फ हराने के लिए इंडी अलायंस अपने आप को सत्ता में लाने के लिए एक ऐसा गठबंधन तैयार कर रहा है जिसके मायने सिर्फ इतने हैं कि सबकी ढपली अपना अपना राग। मतलब साफ है, अब akhilesh yadav भी देश के भावी प्रधानमंत्री के रूप में इंडी अलायंस में अपनी बात रखेंगे या रखवाएंगे। क्या राहुल गांधी उनको मनाने में सफल होंगे या akhilesh yadav के लिए जो होर्डिंग लगाई जा रही है खास करके lucknow में और राज्य के अन्य प्रदेशों में वो आगे लगती रहेगी। क्या अब akhilesh yadav को भावी प्रधानमंत्री के रूप में प्रस्तुत किया जाएगा? ये एक बड़ा सवाल है। और अगर ऐसा किया जाएगा तो क्या राहुल, नीतीश कुमार, लालू प्रसाद यादव, शरद पवार और ममता बनर्जी इसे स्वीकार कर पाएंगी? और अगर स्वीकार नहीं कर पाएंगी तो उसका विकल्प क्या बनेगा, क्या तैयारी होगी? यही है इंडी अलायंस की वर्तमान स्थिति, उसकी दिशा और उसकी दशा। आपको हमारी ये खबर कैसी लगी, इस पर अपनी राय जरूर रखिए। और क्या akhilesh yadav भावी प्रधानमंत्री के रूप में स्वीकृत होंगे, ये भी एक बड़ा सवाल है। अपनी राय जरूर दीजिए। फिलहाल देखते रहिए VK news, क्योंकि यहाँ खबरों का सिलसिला कभी नहीं थमता। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।
VK news, राष्ट्र के नाम।